दुनिया के अनेक मुल्कों में उनकी Parliament ने भारत के Manipur प्रदेश में जो कुछ तीन मई के बाद से हुआ है, हो रहा है अभी भी, उस पर चर्चा कराई। तमाम दुनिया भर के नेताओं ने सवाल उठाए, चिंता जताई। मानवाधिकार हनन को लेकर, हिंसा को लेकर, धार्मिक और सांप्रदायिक भेदभाव को लेकर, और यहाँ तक कि देश विदेश के मीडिया में सरकार की, राज्य की और केंद्र की सरकार की जो निष्क्रियता, उदासीनता Manipur को लेकर जो दिखाई दे रही है, उस पर पूरे दुनिया भर में मीडिया ने और देश के भी मीडिया के एक हिस्से ने चिंता जताई। हमारी Parliament इस वक्त सेशन में है। 20 तारीख से ही, 20 जुलाई से ही भारत की संसद का मानसून सत्र शुरू हो चुका है, लेकिन अभी तक भारत की संसद के दोनों सदनों में Manipur को लेकर कोई चर्चा नहीं हो सकी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी इस वक्त उनका ज्यादा जोड़ Manipur पर चर्चा के बजाय इंडिया यानी Indian National Developmental Inclusive Alliance जो बना है, कांग्रेस पार्टी से लेकर विपक्ष की तमाम पार्टियाँ, लेफ्ट पार्टीज हैं, रीजनल पार्टीज हैं, इन सभी ने मिलाकर जो इंडिया नाम का एक अलायंस बनाया है, उस पर ज्यादा से ज्यादा हमलावर होने का तेवर प्रधानमंत्री मोदी ने इस दरमियान दिखाया है Manipur पर चर्चा करने या कराने के बजाय। सिर्फ Manipur पर उन्होंने एक छोटा वक्तव्य दिया कुछ सेकंड्स का, और उसमें भी उन्होंने छत्तीसगढ़ राजस्थान से तुलना उसकी कर दी, बल्कि एक साथ मिला दिया, और वो भी Parliament के बाहर। इंडिया पर क्या कहा मोदी जी ने? इंडिया का मतलब भारत नहीं, इंडिया का मतलब इंडिया अलायंस। उन्होंने कहा कि एक दिशाहीन अलायंस है, ऐसा दिशाहीन विपक्ष कभी नहीं देखा उन्होंने। मोदी जी ने यह भी कहा कि इंडिया तो ईस्ट इंडिया कंपनी के नाम में भी है, इंडियन मुजाहिदीन और पीएफआई के नाम में भी इंडिया है। ये दोनों कट्टरपंथी मुस्लिम संगठन माने जाते हैं दोस्तों। यही नहीं, पीएम ने तो यह भी कहा कि कांग्रेस और ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना अंग्रेजों ने की थी। अब ये उनकी पार्टी के जो प्रवक्ता हैं, उन्होंने पार्लियामेंट्री पार्टी की जो बैठक थी उसके बाद जो ब्रीफ किया उसमें यह बात छपी है।
भारतीय जनता पार्टी के सांसदों की एक बैठक में प्रधानमंत्री मोदी ने सबको संबोधित करते हुए बहुत सारी बातें कही, लेकिन मणिपुर पर कोई चर्चा नहीं संसद में। तो विपक्षी नेताओं, खासकर मल्लिकार्जुन खड़गे ने पीएम के बयान की धज्जियाँ उड़ा दी और उन्होंने कहा कि संसद में नियम 267 जो Rajya Sabha में है, तो Rajya Sabha में 267 के तहत मणिपुर की स्थिति पर बहस से क्यों भाग रहे हैं मोदी जी और उनकी सरकार क्यों भाग रही है। राहुल गांधी ने भी अपने ट्वीट के जरिए जवाब दिया है प्रधानमंत्री मोदी के बयान की। और इंडिया अलायंस के एक वरिष्ठ नेता सुरजेवाला साहब ने तो यहां तक कह दिया कि प्रधानमंत्री मोदी को विदेशी संसद में जाकर स्पीच देने की फुर्सत है, लेकिन अपने देश की संसद में आकर देश के मसलों पर मणिपुर के मामले में बोलने की फुर्सत नहीं मिल रही है। सुरजेवाला साहब पीएम पर आरोप लगा रहे हैं कि उन्हें देश की ज्वलंत समस्याओं पर संसद में आकर बोलने की फुर्सत नहीं है। पर दोस्तों, मेरा मानना है कि पीएम साहब ने तो अपना काम कर रखा है, कर दिया है और कर रहे हैं। उन्हें मणिपुर में डबल इंजन की विफलताओं को छुपाना है तो वो छुपा रहे हैं। वो संसद में आकर भला कैसे बचाव करेंगे अपनी पार्टी की राज्य सरकार का और केंद्र की सरकार की जो निष्क्रियता, उदासीनता रही है। लेकिन क्या हमारे देश का मीडिया, खासकर जिसे मुख्यधारा मीडिया कहा जाता है, क्या वो अपना काम कर रहा है? ठीक है, सरकारों ने अपना काम नहीं किया, कोई ये नहीं कह सकता कि मणिपुर सरकार ने अपना काम किया, कोई ये नहीं कह सकता कि केंद्र की सरकार ने मणिपुर पर अपना काम किया। उसे जो काम करना चाहिए था लोगों को बचाने के लिए वो नहीं किया। और यही कारण है कि आज 140 से अधिक लोग वहां पर उनकी जानें जा चुकी हैं। लेकिन हमारा कहना है कि क्या मीडिया ने अपना काम किया या वह भी मोदी जी और भाजपा का ही काम कर रहा है? दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको बताया कि 20 जुलाई से ही संसद का मानसून सत्र चल रहा है, लेकिन मणिपुर जैसे आज के सबसे ज्वलंत मुद्दे पर कोई चर्चा नहीं। और पीएम मोदी ने मणिपुर पर 77 दिनों की खामोशी के बाद छोटा सा छोटा सा एक बयान दिया, वो भी बहुत दुर्भाग्यपूर्ण उसको विपक्ष ने बताया। और दोस्तों, इस जबकि दूसरी तरफ हम देखते हैं कि यूरोपीय संसद और ब्रिटिश हाउस ऑफ कॉमन्स सहित दुनिया के अनेक देशों ने अपने स्तर पर मणिपुर के मसले पर चिंता जताई और Parliament में चर्चा हो, Parliament में 267 के तरह Rajya Sabha में चर्चा हो, इसको लेकर मांग करने वाले एक सांसद संजय सिंह को, जो आम आदमी पार्टी के सांसद हैं, उनको पूरे सत्र तक, यानी जो मानसून सत्र है उस समय तक के लिए सस्पेंड कर दिया गया है। तो इससे लगता है कि सरकार Manipur की घटना पर विस्तार से बहस नहीं चाहती। उसने अब तक Manipur की एन बीरेन सिंह सरकार को बर्खास्त तक नहीं किया है, जबकि भारतीय संविधान में ऐसी परिस्थिति में राज्य सरकार को बर्खास्त करने का प्रावधान किया गया है। सरकार हर कीमत पर Manipur पर किसी चर्चा से बचना चाहती है और देश का मेनस्ट्रीम मीडिया, खासकर टीवीपुरम, सरकार के बचाव में तरह-तरह की तरकीबों के साथ सामने आ रहा है। और दोस्तों, इस बीच में विपक्षी दलों ने नरेंद्र मोदी सरकार के खिलाफ Lok Sabha में अविश्वास प्रस्ताव का नोटिस दिया है। ताजा जानकारी के मुताबिक कांग्रेस पार्टी के गौरव गोगोई द्वारा दी गई नोटिस को मंजूरी भी मिल गई है, क्योंकि जो जरूरी सदस्य होते हैं नोटिस के समर्थन के लिए वो उपलब्ध हो चुके हैं। समझा जाता है कि अविश्वास प्रस्ताव पर जल्दी ही चर्चा होगी। विपक्ष का कहना है कि उनको मालूम है Lok Sabha में प्रचंड बहुमत है नरेंद्र मोदी जी का, उनकी सरकार का। इसके बावजूद हम अविश्वास प्रस्ताव को जरूरी समझते हैं, क्योंकि नैतिक, राजनीतिक, प्रशासनिक हर आधार पर सरकार फेल कर चुकी है और Manipur पर वो संसद में बोलने से इनकार कर रही है। इसलिए हम अविश्वास प्रस्ताव के जरिए सरकार को बोलने के लिए मजबूर करेंगे, ताकि दुनिया के सामने सरकार अपना चेहरा दिखा सके, अपना मोहरा दिखा सके और अपनी बात कह सके, उसकी बात को सुनी जा, वो बात सुनी जाए कि आखिर वो क्या कह रहे हैं अपने बचाव में। तो इसीलिए विपक्ष का कहना है कि वो अपनी बात रखेगा, सरकार अपनी बात रखे। संसदीय प्रणाली के लिए ये बेहद ज़रूरी है, जिसे सरकार लगातार इनकार कर रही थी जिससे और जिसको रिजेक्ट कर रही थी। Manipur जैसी भयानक त्रासदी, हमारे समय की सबसे बड़ी समस्या और सबसे बड़े राष्ट्रीय प्रश्न पर उसे न खबर दिखाने की फुर्सत है और न चर्चा करने और कराने की फुर्सत है। उसके लिए सबसे बड़ी खबर क्या है दोस्तों? सबसे बड़ी खबर है यूपी की एसडीएम ज्योति मौर्य और उनके पति आलोक मौर्य और मनीष दुबे के कथित रिश्तों का त्रिकोण। टीवीपुरम को अभी कुछ नए और मसालेदार नेशनल इंटरनेशनल मुद्दे मिल गए हैं। ये क्या हैं? ये मुद्दे हैं सीमा हैदर और सचिन मीणा की प्रेम कहानी। इन दोनों की प्रेम कहानी बनाम जासूसी जासूसी कहानी एक ये चल रहा है। सरहद पार गई अंजू और पाकिस्तान के किन्नी नसरुल्लाह की कथित प्रेम कथा के बारे में भी अलग से बहुत सारी कहानियां चल रही हैं। लेकिन देश के एक महत्वपूर्ण राज्य Manipur में तीन मई से ही नफरत की आग में वो जल रहा है। वास्तविक अर्थों में सिविल वार की स्थिति है।
मरने वालों की संख्या 140 से ऊपर हो चुकी है। इंटरनेट शटडाउन में ढील मिलते ही रेप और गैंग रेप के मामलों का हर दिन खुलासा हो रहा है। पर मुख्य धारा मीडिया, खासकर टीवीपुरम को सीमा हैदर, अंजू नसरुल्ला की कहानी और ज्योति मौर्य की प्रेम कथा से फुर्सत नहीं मिल रही है। बीच बीच में लोगों के मन मिजाज में सांप्रदायिक बीज बोने के लिए मंदिर मस्जिद के ताजे मामले चलते रहते हैं। समय समय पर छतरपुर के बागेश्वर दरबार वाले बाबा धीरेन्द्र शास्त्री उर्फ धीरेन्द्र कृष्ण गर्ग का गल्प भी चलता रहता है। Manipur की खबर से टीवीपुरम उसी तरह दूर भागता है जैसे शराबी नशे में लड़खड़ाता हुआ कोई किशोर सामने से आते अपने पिता को देखकर भागता है। इस बीच सोशल मीडिया का भी एक भयानक चेहरा सामने आया है। वो क्या है दोस्तों? सोशल मीडिया के अलग अलग प्लेटफॉर्म्स के जरिए हायर जुडिशरी के कुछ प्रमुख जजों पर ट्रोल हमले हो रहे हैं। इसमें Twitter का ज्यादा इस्तेमाल हो रहा है। देश के सुप्रीम कोर्ट और उसके मुख्य न्यायाधीश डी वाई चंद्रचूड़ पर सीधा हमला किया जा रहा है। हाल के दिनों में सात लाख से अधिक ऐसे ट्वीट वायरल किए गए हैं। दर्जनों Twitter हैंडल इस काम में लगाए गए हैं। एक Twitter हैंडल के जरिए सुप्रीम कोर्ट को सुप्रीम कोठा तक कहा गया है। मैं ये शब्द नहीं उच्चरित करना चाहता था, लेकिन बाकायदे कहा गया है। लेकिन सरकार और उसकी सोशल मीडिया पर नजर और निगरानी में लगी एजेंसियों की नजर ऐसे ट्वीटों के वायरल किए जाने पर बिल्कुल नहीं है। सरकारी एजेंसियों की नजर में सिर्फ कुछ असहमत पत्रकार, कार्यकर्ता या बुद्धिजीवी होते हैं। ऐसे में यह सवाल उठना लाजमी है दोस्तों कि क्या विपक्षी दलों, सत्ता से असहमत बुद्धिजीवियों या यहां तक कि हायर जुडिशरी के विरुद्ध किए जा रहे विषैले ट्रोल हमलों के पीछे कुछ सियासी दलों या खेमों की आईटी सेल्स तो नहीं है। सरकारी एजेंसियों की तरह मेन स्ट्रीम मीडिया भी इस ट्रोल आर्मी को लेकर बिल्कुल खामोश है। हाल के दिनों में chief justice of India Chandrachud पर हिंदू विरोधी होने के भी आरोप लगाए जा रहे हैं। पर ये कथित हिंदुत्ववादी जो ट्रोल हैं, ये भूल गए हैं कि नवंबर सन 2019 में अयोध्या में मंदिर के निर्माण के पक्ष में जो फैसला आया था, जिस पाँच जजों की बेंच ने वो फैसला किया था, उसके एक महत्वपूर्ण मेंबर डी वाई चंद्रचूड़ भी थे। तब यही आर्मी, ट्रोल आर्मी, उनके लिए तालियाँ बजा रही थी, उनका खैर मकदम कर रही थी। लेकिन तब वो उस इस आर्मी के हीरो थे, आज उनको ज़ीरो बनाया जा रहा है। इसी तरह जस्टिस गवई के बारे में अनेक उनके जो फैसले हैं उनको लेकर टिप्पणियाँ की जा रही हैं। लेकिन दोस्तों, उनके अतीत में बहुत सारे ऐसे फैसले और बहुत सारे ऐसे बयान थे जिनको हिंदुत्ववादियों ने पसंद किया, पर आज उनका एक भी फैसला अगर नागवार गुजरता है तो ट्रोल आदमी का आर्मी का हमला शुरू हो जाता है। ऐसे दौर में अगर हमारी डेमोक्रेसी दिनों दिन मुश्किलों में फंसती जा रही है, ग्लोबल इंडेक्स में भारत हर साल नीचे लुढ़क रहा है, तो ये कोई अचरज की बात नहीं है दोस्तों, जिस तरह का हाल इस समय हमारे समाज का, हमारी सियासत का नजर आ रहा है। अप्रैल मई 2024 यानी Lok Sabha चुनाव से पहले मुझे लगता है काफी कुछ होगा। इंडिया को सब कुछ सजग नजरों से देखना होगा और डेमोक्रेसी को बचाने की मुहिम में जुटना होगा। Manipur का सवाल डेमोक्रेसी के संरक्षण, मानवाधिकार, बल्कि लोगों के जीने के अधिकार, जीने के अधिकार की रक्षा और राष्ट्रीय एकता का है। जय हिंद। तो दोस्तों आज बस इतना ही। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।